अक्सर पूंजीवाद और साम्यवाद ये दो शब्द बहुत चर्चे में रहते हैं, तो इन टर्म्स की व्याख्या क्या है, भारतीय संदर्भ में इनका पर्सपेक्टिव क्या है और इनको आसान लैंग्वेज में एक आम आदमी और एक एस्पिरेंट कैसे समझे, तो उस पर हम चर्चा करेंगे। नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। पूंजीवाद, कैपिटलिज्म, ये एक शब्द ऐसा है जो वर्तमान भारतीय राजनीति में उभर कर दिखाई देता है कि भाई पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की ओर भारत बढ़ रहा है, कैपिटलिज्म हो रहा है, मिक्स्ड इकोनॉमी से हमारा जो झुकाव दिखाई दे रहा है वो पूंजीवाद की ओर दिखाई दे रहा है। वर्तमान में भारत में जो एनडीए गवर्नमेंट है या जो भाजपा शासित सरकार है, उसकी अगर पॉलिसीज को देखें एज कंपेयर टू पहले की जो गवर्नमेंट्स है, उसमें इनका झुकाव कहीं ना कहीं निजीकरण, पूंजीवाद या प्राइवेटाइजेशन की ओर दिखाई देता है। अब इसका जो मसला है या इसका टर्म का मतलब क्या होता है, पहले तो हम ये समझे। पूंजीवाद जहां पर जो भी साधन होंगे उत्पादन के, जो भी वर्ग होगा, उसमें किसी एक व्यक्ति या उनके व्यक्तियों का समूह, उनके द्वारा ये चीजें संचालित होंगी और उनके हाथ में ही आर्थिक साधन आपको देखने के लिए मिलेंगे। दूसरा वर्ग, या इसका और इसको मैं सिंपल कर दूं तो दो तरीके से यहां पर कंसेप्ट बढ़ जाता है, एक मालिक वर्ग हो गया और एक कर्मचारी वर्ग हो गया, या एक वर्ग ऐसा हो गया जिसके हाथ में पावर है, जिसके हाथ में पैसा है और एक जो उसकी मजदूरी कर रहा है। मार्क्स इसको बहुत इजी कर देता है कि मार्क्स का ऐसा मानना है कि भैया एक मजदूर है, सपने देखना का अधिकार सबको है, सपने देखने का अधिकार सबको है, लेकिन मजदूर किसके सपने साकार कर रहा है? पूंजीपति के, और अपने सपनों की बलि दे रहा है। यहीं पर एक दूसरी अवधारणा आएगी साम्यवाद की, जिस पर अभी हम चर्चा करेंगे कि भाई दूसरों के सपनों को साकार कर रहा है वो मजदूर, और उस जिस जिसके सपनों को साकार किया जा रहा है वो है पूंजीपति। तो यहीं से कैपिटलिज्म का कंसेप्ट समझ में आता है। अब इसको बल कैसे मिलता है या इसका हिस्ट्री बैकग्राउंड क्या है, तो हम इतिहास के आईनों में जब भारत की बात करें, विश्व की बात करें, पुरानी सभ्यताओं की बात करें, चाहे रोम हो, यूनान हो, भारत की सभ्यता हो, मिस्र की सभ्यता हो, तो इन प्रमुख सभ्यताओं में पूंजीवाद का अंश हमें दिखाई देता है कहीं ना कहीं। अब कैसे दिखाई देता है, तो एक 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 टर्म मैं यूज करता हूं यहां पर, दास प्रथा। बहुत सारी सभ्यताओं में दास प्रथा विद्यमान थी कि भैया कई बार भारत में आपने जो टीवी सीरियल्स देखे होंगे, रामायण, महाभारत जैसे, उनमें दास प्रथा तो आपको बकायदा दिखाई देती है कि दास थे, जन्मों जन्मों तक होते थे और वो सेवा करते थे शासक वर्ग की, पूंजीपति वर्ग की, जिनके पास धन होता था।
अब इससे अंदाजा लगता है कि पूंजीवाद वहां पर व्याप्त था। अभी जो पूंजीवाद का कंसेप्ट है, इकोनॉमिक्स का एक फादर है जिसका हम नाम जानते हैं एडम स्मिथ के रूप में। इनकी एक किताब है जिसका नाम है wealth of nation. Wealth of nation में ये प्राकृतिक रूप से आर्थिक स्वतंत्रता की बात कर देते हैं। अब ये जो टर्म है इसको समझना होगा। प्राकृतिक रूप से आर्थिक स्वतंत्रता को बल देता है एडम स्मिथ और कहता है कि ये आर्थिक स्वतंत्रता होनी चाहिए। अब इसको उदारवादियों का या जो लिबरल लोग हैं उनका मत भी प्राप्त होता है, उनका मत भी प्राप्त होता है, जिससे कि हम नियंत्रण कम से कम कर सकें। अब जैसे भारत में भी उदारवाद आया, उसकी अगर हम बात करें तो जो पूंजीपति वर्ग है, जो औद्योगिक इकाइयों से जुड़े हुए लोग हैं, या हम कह सकते हैं कि जो बिजनेस वाले लोग हैं, उन पर नियंत्रण नियम कम किया जाए जिससे कि उत्पादन और वृद्धि अधिक से अधिक हो सकेगी। और यही वर्तमान में पूंजीवाद की वर्तमान कंसेप्ट का मेरुदंड कहा जा सकता है, जो प्राकृतिक आर्थिक स्वतंत्रता के कंसेप्ट से एडम स्मिथ की वेल्थ ऑफ नेशन में दिखाई देता है। अब पूंजीवाद को थोड़ा सा इस इमेज से भी मैं परिभाषित करूंगा कि आप देख सकते हैं कि एक व्यक्ति है और ये व्यक्ति बढ़िया अपना यहाँ पर बैठा हुआ है और इस तरीके से लोग उसके लिए काम कर रहे हैं। ये जैसे कि हमने देखा कि पहले मनुष्य ने क्या किया भैया, कुत्ते को पालतू बनाया। फिर हम देखते थे कि वो एक किस तरीके का जीवन जीता था, बंजारों टाइप का घुमक्कड़ वाला जीवन जीता था। फिर जब उसमें स्थायी निवास की प्रवृत्ति आई, कुछ प्लेस उसने लिया, उस प्लेस पर अपना अधिकार स्थापित किया, उस प्लेस पर जो लोग काम करने लगे उनको काम दिया और वो उसको करके उसको भी करके देते और खुद का भी काम करते। तो ये कंसेप्ट पूंजीवाद से जुड़ता दिखाई देता है। अब पूंजीवाद में बहुत सारे ऐसे वर्ग हुए जिन्होंने मजदूरों का या उन वंचितों का शोषण स्टार्ट कर दिया। कई बार दुनिया में इस व्यवस्था का विरोध भी किया जाता है। अब मैं बात करता हूं, जैसे भारतीय पर्सपेक्टिव में कहा जा रहा है कि भारत पांच ट्रिलियन दस ट्रिलियन की इकोनॉमी बनेगा, ठीक है, बन गया। अब आप देखिए, अगर आप इंडियन पर्सपेक्टिव में देखें तो एक न्यूज में, टीवी चैनलों में वो लोग जिनके पेट भरे हुए हैं उनको बहुत अच्छा लग रहा होगा कि जैसे कि एक बहुत अच्छा मैं बात कहूं कि भैया धर्म और इन विषयों पर चर्चा वही व्यक्ति करता है जिसका पेट भरा हुआ होता है। गरीब को मतलब है रोजी रोटी और मकान से। तो आप देखेंगे कि यहाँ पर पॉइंट आता है कि आ, हम हम बोलेंगे दस ट्रिलियन की इकोनॉमी बनेगी, पांच ट्रिलियन, मैं कह रहा हूं दस नहीं बीस ट्रिलियन बन जाए, लेकिन उस बीस ट्रिलियन में डिफरेंस कितना है? भारत में वो बीस ट्रिलियन पचास लोगों के पास जा रहा है, सौ लोगों के पास जा रहा है, बाकी करोड़ जनता जो है उनमें कहीं ना कहीं एक ह्यूज डिफरेंस है। अमीर और अमीर होता गया, गरीब और गरीब होता गया। पैसा तो बना, लेकिन पैसे का जो डिफरेंस है वो कम लोगों के पास दिखाई देता है, है ना। तो या कम लोगों के हाथ में दिखाई देता है। बाकी जो वर्ग है वो अभी भी उनकी गुलामी कर रहा है, उनके आसपास घूम रहा है। यहीं पर कंसेप्ट आता है साम्यवाद का। अब साम्यवाद वर्तमान समय के लिए प्रासंगिक है नहीं है, इस पर चर्चा होती रहती है, लेकिन मार्क्स ने इस पर एक जो पॉइंट कहा कि भैया सपने देखने का अधिकार मनुष्य को है, एक सबको है, एक व्यक्ति दूसरों के सपने पूरे कर रहा है, एक व्यक्ति स्वयं के, तो आप अपने स्वयं के सपने पूरे करो। जहां मार्क्स उस साम्यवाद पर जोर देता है कि शासक वर्ग जो है या इन सभी साधनों पर सभी वर्गों का अधिकार होगा, इक्विवेलेंट होंगे और किसी एक उस पर अधिकार नहीं होगा। ये मार्क्स का मानना है कम्युनिज्म के अंतर्गत या साम्यवाद के अंतर्गत। दुनिया की बहुत सारी जो शासन पद्धतियां हैं इसके अंतर्गत दिखाई देती हैं, जिनमें समय-समय पर मॉडिफिकेशन हुए। अब एक्चुअली जो मार्क्स का साम्यवाद है वो दिखाई नहीं देता या कई जगह उनमें परिवर्तन दिखाई देता है, लेकिन कहीं ना कहीं अवधारणा उसके आसपास ही है जहां पर नियंत्रण स्थापित हो सकता है। ये चीन या रूस जैसे देशों के अंतर्गत। वहीं हम कैपिटलिज्म की बात करें तो ये आपको अमेरिका या पूंजीपतियों के अंतर्गत दिखाई देता है। जैसे भारत में पहले अमेरिका की बात करते हैं, अमेरिका में यह होता था कि भैया अमेरिका में आ, उद्योगपति पूंजीपति चुनाव में पैसा लगा रहे हैं, चुनाव में पैसा लगा रहे हैं कि भैया हम जिस पार्टी को फंड देंगे, पैसा देंगे, उसकी सरकार बन रही है, तो वो उनको सपोर्ट भी करते थे, राजनीतिक संरक्षण मिलता है। ऐसी कुछ स्थिति भारत में भी हो रही है। अब इससे ये हुआ कि उन लोगों ने कहा कि भाई जब हम पैसा लगा रहे हैं तो हम खुद ही क्यों नहीं चुनाव लड़ लें। इसी तरह डोनाल्ड ट्रंप जैसे उद्योगपति निकल कर आए और उन्होंने खुद चुनाव लड़ा और राष्ट्रपति बन गए। कुछ ऐसी स्थिति भारत में भी कुछ समय बाद आपको देखने के लिए मिलेगी कि जहां पर पूंजीपति हो सकता है कि खुद ही चुनाव लड़े और शासन में आपको देखने के लिए मिले। अब ये पूंजीवाद के अलावा हमने कम्युनिज्म की बात की जो कि रूस और विशेष तौर से चाइना जैसे कंट्रीज में दिखाई देता है, जहां पर उत्पादन और साधन के जो भी सभी समस्त साधन हैं उन पर गवर्नमेंट का या हम कह सकते हैं कि शासक वर्ग का अधिकार होता है और समस्त लोगों के लिए ओपन होता है। अब अभी वर्तमान भारतीय राजनीति, अर्थव्यवस्था या इन बिंदुओं को देखें तो भारत में निजीकरण का दौर चला हुआ है। हमने देखा बहुत सारे पीएसयूज थे, बहुत सारे ऐसे सेगमेंट्स थे जिनमें कि शासन का आधिपत्य था, जिनमें गवर्नमेंट चीजें थी, इनके बहुत सारे लूप होल्स भी हैं कि भैया लोग काम नहीं करते थे, चीजें नहीं होती थी, बहुत सारे पॉइंट्स हैं जिन पर चर्चा होगी। लेकिन वर्तमान भारतीय राजनीति कहीं ना कहीं, जैसे कि हम भारत की मिश्रित अर्थव्यवस्था की बात करें जहां की पूंजीवाद और समाजवाद दोनों का आपको अस्तित्व देखने के लिए मिलता है।
मिक्स्ड इकोनॉमी, वो कहीं ना कहीं अब पूंजीवाद की ओर बढ़ रही है, निजीकरण की ओर बढ़ रही है और उत्पादन के साधनों पर कुछ वर्ग या कुछ लोगों का ही स्वामित्व शेष रह गया। अब छोटे से वीडियो में मैंने आपको कैपिटलिज्म और जो आपका ये है साम्यवाद, उसको समझाने की कोशिश की। अब जैसे आप देखें कि बिजनेसमैन है, ये लोग बैठे हुए हैं यहाँ पर, गवर्नेंस है, सरकार और ये ये मिले जुले काम करते हैं। आप देखें कि उद्योगपति और सरकार दोनों मिलकर काम करते हैं, है ना। इसके लिए <laughs> एक बहुत अच्छा व्यंग किसी अखबार में छपा था, उसकी मैं यहाँ पर छवि आपको दिखाना चाहूंगा। हमारी भी बोली लगवा दीजिए, कीमत बस दो रोटी। तो गवर्नमेंट ने बहुत सारी चीजों को निजीकरण की ओर बढ़ाया, बहुत सारी चीजों को प्राइवेट करने लगा। उसके ऊपर ये बहुत अच्छा हम कह सकते हैं कि व्यंग बनाया था, जिसमें कि यहाँ बेरोजगार दिवस, जो युवा बेरोजगार, राष्ट्रीय बेरोजगार दिवस, मोदी जी के बर्थडे को आजकल मनाते हैं युवा, तो हमारी भी बोली लगवा दीजिए, कीमत बस दो रोटी के, हमको भी निजी कर दीजिए, हमको भी कर दीजिए, बस दो रोटी के संदर्भ में। तो ये पूंजीवाद और साम्यवाद पर थोड़ी सी चर्चा की। अच्छा लगा तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।